लिए नमश्कार मे राजी बंसाल आप देख रहे हैं हांसी कि आवासां पि cliffs बर्शेरा और दिवाली का थोफ त हैं आद रहे हैं अवी में आधबा सरकार ने हांसी वासियों को क्या दिया हbook क्या ये आधियो सार्गिन सा एक दिरश्य हम दिखा है तो हम काली देवी रोड का ये एक दिरिश्च दिखाते हैं कि एक रोड पर लिखल चल रहा है और एक रोड पार्किंग स्थल बन चुका है आई दिखा रहे हैं कि एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, पंदरा कितने विकल खड़े हैं ये टूवे रोड है जिसको डिवाइडर लगाकर वन वे बना दिया गया है और इस साइड की किसी ने अभी तक सुद नहीं ली जब बार बार हम अधिकारियों से पूछते हैं तो उन पूछ ग्रोवर ने इसका इन्योग्रेशन किया था उसके बाद एक साइड की रोड बन गई और दूसरी राई साइड की रोड कच्ची पड़ी है ऐसी दो आलिशान पार्किंग हम आपको दिखाएंगे पार्किंग नमबर एक काली देवी का पोश रोड जो कहलाता है यह जीन चोक से काली देवी रोड तक जाता है हम पूरा रास्ता दिखाते हैं कि एक साइड का कैसे यह पार्किंग में तब्दील हो गया है रोड की वजाए और गंदे पानी में जिसमें फंगस लगी हुई है यह पानी भी आप देख रही है यह रोड के ऊपर किस तरह से यान स्कूल का गेट है यहां से भी पार्किंग आपको साथ नजर आएगी यह देखिए दूर दूर तक जीन चोक तक एक रोड पर विकल चल रहा है आमने सामने विकल कभी भी यानि कि धुरुगतना गर्स्त हो सकते हैं लेकिन यह रोड वर्सुल से पार्किंग खल बंग गया ह भाजपा का दियावाय एक पार्किंग है दूसरी पारकिंग भी दिखाएंगे कि भाजपा सरकार की की दूसरी पार्किंग इधर है यहां这 आदमी अगर के सभर सकता है अगर रात के आफेरे में इसे रोड समझकर मेरे साथ है सर्माजी समाजी कि पार्किंग बन गया रोड का है है तो तू ए रोड हुआ करता था ताइस वह बया करता था नहीं नाएं कि कोई जानी जाँ ते on इसका तो मुनिश गुरोवर जी ने पहले यहां योजना में जब भादपा सरकात थी जब उद्गाटन किया था लेकिन यहां पर उद्गाटन तो आप देख रहे हो सार्किंगा उद्गाटन होगा हुगा है तो यहां पर गराक आने में दिक्कत होती है अब बारिष में क्या हाल होता है तो बताया था कि यहां क्या दिकारियों कि बारिष के बाद इसकी सुद्र ली जाएगी बताऊ जी यह रोड का क्या हाल है पेट जामें आई या गिकर जामें इस रोड के ऊपर पानी किस कदर खड़ा है और यहां तो भी मचलियों के बीच छोड़ने पड़ेंगे और मचलियां यहां पैदा होंगी यही हालात रहे तो यह इतने दो साल से ऐसे हम देख रहे हैं इसके कितनी बार मुनिश ग्रोवर जी ने इसका उदगातन किया उसके बाद यहां के विधायक ने भी इसका उदगातन किया लेकिन एक फाइड का बार बार उसके सेंपल लिए गे इस रोड के जो बना हुआ है और यह रोड बिल्कुल ऐसा का ऐसा पड़ा है यहां कहते हैं कि पाइप की रहे हैं हम हासी का जहां दुकानदारों को अत्यांत याने की दिक्कत भी होती है और आने जाने बालों को भी याने की बहुत प्रेशानी का सामना करना पड़ रहा है यह टू वे रोड बन वे में कनवर्ट हो चुका है आप सुम इसका साक्षय देख सकते हैं किस कदर इस र रोली और विलर हम दिखा रहे हैं और यहां पर यह केंटर वगएरा यह सब यहां इस रोड पे रोड पे कभी पार्किंग स्था हुआ करता है कि आपने कभी देखा हो तो हम यह पहली बार यहां दिखा रहे हैं तो हर्याना की सबसे बड़ी पार्किंग पार्किंग नंबर वन हासी के अंदर आप देखना चाहते हैं तो काली देवी रोड की एक साइड पर आईएगा और एक साइड पर अपनी विकल खड़ा कर लीजिए और उस पर पार्किंग स्थल देखिएगा कि रोड को कैसे पार्किंग बना दिया गया है हम रोड नंबर एक यानि की हासी की में पेजल लाइन अंडरगाउंड डाल डी गई है लेकिन उसके बाद रोड बनाने का काम कब शुरू होगा यह तो उपर वाला ही जानता है लेकिंग पार्किंग जुरूरद बन गईए दिना पैसे की पार्किंग हम दिखा रहे हैं पार्किंग नंबर एक पार्किंग नमबर दो हम दूसरे एपिसोड में दिखाएंगे वो जीन चोक से टूवर्ज अनाज मंडी को जाता है वो पार्किंग नमबर दो है देखते रहिए दोस्तों इसी तरह हासी की बैबुद्धी का एक दृष्य हम दिखा रहे हैं मैं राजी बनसल मेरे सहयोगी सिन रिपोर्टर लवी सेने के साथ